समस्त मातृ शक्तियों सादर जय श्री कृष्ण। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज आपको हम सुनाने जा रहे हैं हरतालिका तीज की पौराणिक व्रत कथा। इस व्रत कथा को श्रद्धा पूर्वक सुनने से भगवान शिव और माता पार्वती जी की विशेष कृपा मिलती है, मनोकामनाएं शीघ्र पूरी होती है और इस व्रत का भी संपूर्ण फल प्राप्त होता है। तो हरतालिका व्रत तभी पूरा माना जाता है जब पूजा के दौरान पौराणिक कथा का वाचन किया जाए अथवा कथा सुनी जाए, तो इससे भगवान शिव और माता पार्वती जी की विशेष कृपा मिलती है। माता पार्वती जी भगवान शंकर जी को पति के रूप में पाना चाहती थी, इसके लिए कठोर तपस्या करने लगी थी। माता पार्वती जी ने कई वर्षों तक निराहार निर्जल रह कर के यह व्रत किया था। तो एक दिन महर्षि नारद जी आते हैं और माता पार्वती जी के पिता हिमालय के घर पहुंचते हैं और उनसे कहते हैं कि आपकी बेटी पार्वती जी के तप से प्रसन्न होकर के भगवान विष्णु जी उनसे विवाह करना चाहते हैं और उन्हीं का प्रस्ताव लेकर मैं आपके समक्ष आया हूँ। यह बात सुनकर के हिमालय की खुशी का ठिकाना नहीं रहा, उन्होंने हाँ कर दी। नारद ने संदेश भगवान विष्णु जी को दे दिया और कहा कि महाराज हिमालय का यह प्रस्ताव अच्छा लगा और वह अपनी पुत्री का विवाह आपसे कराने के लिए तैयार भी हो गए हैं। तो यह सूचना नारद जी ने माता पार्वती जी को जाकर के सुनाई। यह सुन करके माता पार्वती जी अत्यधिक दुखी हो गई और उन्होंने कहा कि मैं विष्णु जी से नहीं भगवान शिव से विवाह करना चाहती हूँ। उन्होंने अपनी सखियों से कहा कि वह अपने घर से दूर जाना चाहती है, वहां जाकर के तपस्या करना चाहती है। इस पर उनकी सखियों ने महाराज हिमालय की नज़रों से बच करके पार्वती जी को जंगल में एक गुफा में छोड़ दिया। वहीं रह करके उन्होंने भगवान शिव जी को पति के रूप में पाने के लिए कठोर तपस्या आरंभ कर दी, जिसके लिए उन्होंने रेत के शिवलिंग की स्थापना की। माता पार्वती जी ने जिस दिन शिवलिंग की स्थापना की उस दिन हस्त नक्षत्र की भाद्रपद की शुक्ल पक्ष की तीज तिथि थी। तो इस दिन निर्जल उपवास रखते हुए उन्होंने रात्रि में जागरण किया था, भजन कीर्तन आदि किया था और भगवान शिव जी का ध्यान लगाया था। माता पार्वती जी की कठोर तपस्या को देख करके भगवान शिव जी अत्यधिक प्रसन्न हो गए, संतुष्ट हो गए। उन्होंने माता पार्वती जी को मनोकामना पूर्ण होने का वरदान दिया और अगले दिन अपनी सखियों के साथ माता पार्वती जी ने इस व्रत का श्रद्धापूर्वक पारण किया। समस्त पूजा सामग्री को गंगा नदी में प्रवाहित कर दिया। तो इस प्रकार उधर माता पार्वती जी के पिता भगवान विष्णु जी को अपनी बेटी से विवाह करने का वचन दिए जाने के बाद पुत्री के घर छोड़ देने से परेशान हो गए थे।
यह वह पार्वती जी को ढूंढते हुए उसी गुफा में पहुंच गए। माता पार्वती जी ने ऐसा करने की पूरी वजह बताई और कहा कि भगवान शिव ने उन्हें वरदान दिया है। इस पर महाराज हिमालय ने भगवान विष्णु जी से क्षमा याचना की और कहा कि मेरी पुत्री को भगवान शिव से विवाह करने की अत्यधिक इच्छा है। इसके बाद ही भगवान शंकर और माता पार्वती जी का विधि पूर्वक विवाह संपन्न हुआ। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।